वंदे मातरम। अब माइक्रो थियरी में हम आ गए हैं विलियमसन के मॉडल पे। हमने देखा था कि मैनेजरियल थियरी में तीन मॉडल थे, उसमें हम विलियमसन को देखेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि जो नौ प्रतिष्ठित सिद्धांत है, उसका जो फर्म का जो उद्देश्य है वो लाभ कमाना होता है, क्योंकि वहाँ फर्म का मालिक और मैनेजर दोनों एक ही होता है, तो वो अल्पकाल में लाभ को अधिकतम करना चाहता है। लेकिन जो आधुनिक सिद्धांत है, इसमें अगर हम देखें विलियमसन का सिद्धांत, तो इसका इसका जो उद्देश्य है, चूंकि जो फर्म्स है उसको मैनेजर चलाता है, तो उसका जो फर्म का उद्देश्य है इसमें वो है यूटिलिटी maximization, उपयोगिता अधिकतमीकरण। सिद्धांत है, इसको हम कहते हैं Williamson theory of managerial discretion and Williamson का प्रबंधकीय विवेक का सिद्धांत। ठीक है, इसको इसमें क्या कहा गया था अभी हम देखते हैं इसको। 1963 में इन्होंने इसको दिया था आर्टिकल वगैरह में, लेकिन 1969 में इन्होंने एक बुक लिखा the economics of discretionary behaviour, इसमें इसको पब्लिश किया था। अब हम देखते हैं होता क्या है। इन्होंने लाभ के सिद्धांत को गलत ठहराया, उसकी आलोचना की और इन्होंने कई चीजें कही जिसको हम एजम्पशंस के रूप में देखते हैं। पहला एजम्पशंस तो ये कि इन्होंने कहा कि जो फर्म है, लाभ के जो सिद्धांत है उसकी आलोचना करते हुए इन्होंने कहा कि चूंकि जो फर्म है उसको मैनेजर चलाते हैं, तो जब मैनेजर चलाते हैं तो उन्होंने कहा कि लाभ वृद्धि दर तो किसका जो मूल उद्देश्य है वो मालिक का है, लेकिन लाभ यहाँ पे जो मैनेजर्स हैं उनका उद्देश्य कुछ और है, तो इसीलिए हम मैनेजर मैनेजरियल थियरी का अध्ययन करते हैं। तो इन्होंने कहा कि जो मैनेजर्स हैं उनका जो उद्देश्य है वो है utility maximization, managers utility maximization. वो अपनी उपयोगिता को अधिक करना चाहते हैं। क्यों करना चाहते हैं? क्योंकि उसका मार्केट में मांग बढ़े, उनका मार्केट में एक अगर नाम बढ़ेगा तो उनकी मांग होगी, जो दूसरी कंपनियां हैं वो हायर प्राइस पे हायर प्राइस पे उनको बुलाएंगी, ऑफर करेंगी उनके लिए कि आप आइए हमारी कंपनी को चलाइए। ठीक है, इन्होंने ये तर्क दिया। और देखिए इनकी कुछ मान्यताएं हैं जिसको हमें देखना चाहिए। सबसे पहली मान्यता यह है कि जो फर्म है वो अपनी यूटिलिटी, जो मैनेजरियल यूटिलिटी है उसको मैक्सिमाइज करना चाहती है, लाभ को नहीं। ठीक है, नंबर दूसरा है नंबर दूसरा है कि जो फर्म है वो एमपीसी जो नहीं है, मार्जिनल प्रॉफिट कंस्टेंट, उसकी जगह पे जॉब सिक्योरिटी कांस्टेंट, जो जॉब सिक्योरिटी नौकरी सुरक्षा प्रतिबंध को अडॉप्ट करती है, अपनाती है। वही मैं जो एमपीसी है वही जॉब सिक्योरिटी का प्रतिबंध है, इसलिए कि जो मैनेजर से अपने जॉब को बचाना चाहते हैं, जॉब कब बचेगा? जब जो मालिक है, जो शेयर धारक है, उन्होंने जो कंपनी में पैसा लगाया है तो उनको कुछ प्रॉफिट मिले, तो वही तो जॉब से जॉब सिक्योरिटी कांस्टेंट है। उसके अलावा कई चीजें हैं। नंबर थ्री, जो मैनेजर्स हैं वो ऑनर के प्रॉफिट को मैक्सिमाइज नहीं करना चाहते, मतलब जब उनको राइट दिया जाता है तो ऑनर की तरफ ध्यान नहीं देते, वो केवल अपनी यूटिलिटी मैक्सिमाइज करना चाहते हैं, जिससे उनकी मांग बाजार में प्रतिष्ठा बढ़े और बहुत सारी चीजें, उससे उनके अधिक पैकेज पे उनका एडॉप्शन किया जाए, सभी लोग उनको बुलाएँ, सभी कंपनियाँ उनको बुलाएँ, ठीक है। अब हम इनके सिद्धांत को देखते हैं। इन्होंने देखिए जो सबसे पहले था तो इन्होंने यूटिलिटी ऑफ फर्म्स क्या माना था, इस तरीके से जो लाभ है वो किस पे निर्भर करता है, profit dependent upon quantity of X and quantity of Y. लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे चूँकि हम केवल मैनेजर्स को देख रहे हैं तो मैनेजर्स में ऐसा नहीं है। उन्होंने कहा जो आधुनिक फर्में हैं उनका उद्देश्य वो नहीं होता, क्यों? क्योंकि इनका उद्देश्य लाभ कमाना नहीं होता। और इन्होंने कहा कि जो यूटिलिटी ऑफ मैनेजर्स है वो अलग है, वो number sets of sets of utilities है, उसका जो फंक्शन है वो सेट्स ऑफ यूटिलिटीज है, ठीक है। अर्थात जो उसकी उपयोगिता है वो बहुत सारी चीज़ों पे निर्भर करती है, ठीक है। किस किस चीज़ों पे निर्भर करती है, देखिए हमने दिखाया है utility of managers is is a function of salary, सबकी सैलरी, जो मैनेजर्स हैं उनकी सैलरी और जो उनके अंडर में स्टाफ काम कर रहे हैं उसकी भी सैलरी। नंबर दूसरा जॉब सिक्योरिटी, हमने बताया जॉब सिक्योरिटी ताकि उनका जॉब बची रहे, उनकी जॉब सिक्योरिटी कितनी मजबूत है। तीसरा पावर, मार्केट में उनका पावर कितना है, ये सभी उनकी यूटिलिटी को मैक्सिमाइज करेगा। उसके अलावा प्रेस्टीज, प्रतिष्ठा, स्टेटस उनका क्या है मार्केट में, जॉब जो जॉब है, job satisfaction etcetera. Job satisfaction मतलब उनको कितनी संतुष्टि मिल रही है, काम में मजा आ रहा है कि नहीं। जब काम में मजा आएगा तो अच्छा काम करेंगे, तो जाहिर सी बात है कि उनकी जो मांग है बाजार में बढ़ेगी। तो ये सारी चीजें हैं, लेकिन हम उसको नाप नहीं सकते हैं, नाप नहीं सकते हैं ना। जो सारी चीजें हैं वो मेजरेबल नहीं है। जो यूटिलिटी, सेट ऑफ यूटिलिटी है, इस utility managers utility is function of set of things, बहुत सारी चीजों की जो ऊपर निर्भर करती है। उसके अलावा अगर हम देखें तो हम उसको मेजर नहीं कर सकते हैं। जब उनको मेजर नहीं कर सकते हैं सारी चीज़ों को, तो हम केवल कुछ चीज़ों को लेंगे। जब कुछ चीज़ों को लेंगे तो उसमें क्या होगा, utility is a function of S, M and I D, ठीक है। यस क्या है, यस is stop expenditure, अर्थात जो वहाँ पे स्टाफ काम कर रहे हैं, जो कर्मचारी काम कर रहे हैं, मजदूर हो या चाहे कोई भी व्हाइट कलर हो, ब्लू कलर, ब्लू कलर हो, कोई भी हो, उसके ऊपर जो स्टॉप एक्सपेंडिचर, जो पैसे खर्च किए जाते हैं उसको लिया गया है। और यम क्या है, मैनेजरियल अलाउंसेस या मैनेजरियल पॉप्स, जिसे P E R B S बोला जाता है। तो मैनेजरियल पॉप्स या मैनेजरियल अलाउंसेस, ये मैनेजर, मैनेजर की सुविधा होती है, मैनेजर के पास पावर कितना है, ये सुविधा कितनी है, ये सब देने के लिए ये सब मैनेजर की पावर इत्यादि को इसमें शामिल किया गया है। यूटिलिटी ऑफ मैनेजर्स, क्योंकि जब पावर रहेगी तभी तो अपना प्रतिष्ठा बढ़ा पाएँगे वो। इस सारी चीज़ों को आप कनेक्ट करें। उसके अलावा आईडी क्या है, डिस्क्रिशनरी इन्वेस्टमेंट। ये एक ऐसा इन्वेस्टमेंट है, डिस्क्रिशनरी मतलब होता है कि जो आपके जरिए अर्थात आपके एक ऑर्डर पे अगर काम हो जाए आपके अधीन हो। इसका कहने का मतलब है कि आपके अधीन हो। डिस्क्रिशनरी इन्वेस्टमेंट मतलब जो मैनेजर्स हैं उनको मिला है निवेश करने के लिए, आप अपने हिसाब से काम करें, ठीक है, इस पे निर्भर करता है। इन तीनों चीज़ पे हम अगर काउंट रूप में देखें तो इन चीज़ों को हम शामिल कर कर सकते हैं। यूटिलिटीज जो यूटिलिटी है उसके फ़ंक्शन को, यूटिलिटीज़ को मेजर करने के मेजर करने के तरीकों में हम इन सारी चीज़ों को मेजर कर, लिख सकते हैं, इसके द्वारा माप सकते हैं यूटिलिटी किसका, मैनेजर्स का। इसीलिए हम लिख सकते हैं कि यूटिलिटीज फ़ंक्शन आप किसका, S M and I D. आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें। हम यहाँ पे देखिए फ़ंक्शंस को देखेंगे, जो आउटपुट है यहाँ पे आउटपुट का फ़ंक्शन क्या होगा। जो आउटपुट है जिसे हम एक्स एक्स से डिनोट करते हैं, तो X is a function of P S and E. P पे निर्भर करता है, पी मतलब प्राइस, एस मतलब स्टॉप एक्सपेंडिचर, अर्थात आप कितना श्रमिकों पे या जो आपके पास कर्मचारी हैं उस पर खर्च कर रहे हैं। और तीसरा है ई, ई पैरामीटर है, पैरामीटर है जो बताता है कि जो डिमांड में चेंज को बताता है कि आपकी मांग में कितना परिवर्तन हुआ, चाहे वो किसी भी वजह से हो, चाहे आप ज़्यादा टैक्स लगाने से हो या कुछ भी हो, या बहुत ज़्यादा मार्केट में मांग बढ़ जाए या कीमत सस्ती हो जाए, किसी वजह से अगर डिमांड में चेंज होता है उसको ये बताता है। तो, तो आउटपुट है वो फ़ंक्शन है P and S and E का, उससे इसी से हम देखिए बनाते हैं, इसी से हम प्राइस का फ़ंक्शन निकालते हैं। जैसे ही प्राइस को अंदर बाहर ले आते हैं, देखिए एक्स अंदर चला जाता है तो आई एक्स, तो प्राइस is a function किस पे निर्भर करता है, आउटपुट कितना है आपके पास, आपने स्टॉप एक्सपेंडिचर कितना किया और पैरामीटर अर्थात डिमांड कितना है, डिमांड में कितना परिवर्तन हुआ, उस हिसाब से हम प्राइस को तय करते हैं, ठीक है। क्योंकि ये जो वर्तमान फर्में हैं इसका स्ट्रक्चर अलग होता है, इसीलिए तो हम इसको पढ़ रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे हम कास्ट फ़ंक्शन को बनाते हैं, तो जिस प्रकार से पहले वाले में होता था कास्ट फ़ंक्शन जो प्रतिष्ठित और न प्रतिष्ठित न प्रतिष्ठित में, वही मॉडर्न में भी है। सी फ़ंक्शन ऑफ़ एक्स की जैसे जैसे, और आप जानते हैं कि इसमें आ, सीधा संबंध होता है, इसमें कोई इनवर्स रिलेशन नहीं होता है, इसमें सीधा संबंध होता है कि जैसे आउटपुट बढ़ेगा कॉस्ट बढ़ेगा। लेकिन एक चीज सोचने की बात है यहाँ कि यहाँ पे जो प्रॉफिट है, there have various concept, कि हम जानते हैं कि यहाँ various type of various concept of profit है, तो हम देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए चार प्रॉफिट है, actual profit, reported profit, minimum profit और डिस्क्रिशनरी प्रॉफिट। तो एक्चुअल प्रॉफिट जो वास्तविक लाभ है हम इसको जानते हैं, जिस प्रकार से हम इसको दिखाते हैं कि आर माइनस सी, लेकिन केवल यहाँ पे एक चीज और जुड़ गया है वो है माइनस सी एस, ठीक है, R minus C minus S. अब रिपोर्टेड प्रॉफिट क्या है, रिपोर्टेड प्रॉफिट जो प्रॉफिट है एक्चुअल प्रॉफिट, जिसे हम पाई से डिनोट करते हैं। इसमें से हम घटाते हैं यम को। यम क्या है? हमने बताया इसके पहले जब फ़ंक्शन बनाया था तो यूटिलिटी का मैनेजरियल पॉप्स या मैनेजर्स को जो सुविधाएँ दी जा रही हैं, वो उसको घटाने के बाद जो फर्म्स है वो रिपोर्ट करती है। तो गवर्नमेंट को रिपोर्ट कर सकती है या किसी भी अथॉरिटी को जब रिपोर्ट करना होता है तो जो जो पाई आर है रिपोर्टेड प्रॉफिट इसी को बताती है, ठीक है? उसके अलावा होता है मिनिमम प्रॉफिट। मिनिमम प्रॉफिट ये क्या होता है? तो जो मिनिमम प्रॉफिट होता है ये बड़ा या बराबर, ये छोटा या बराबर होता है पाई आर माइनस टी का। अर्थात जो पाई आर है, रिपोर्टेड प्रॉफिट पाई आर है, उसमें से अगर टैक्स को घटा दें तो हमें मिनिमम प्रॉफिट प्राप्त होता है और उस या तो इसके बराबर होगा या इससे कम होगा, इससे अधिक नहीं हो सकता, ठीक है? क्योंकि मैनेजरियल कंस्टेंट भी तो है एक तरह से। मैनेजरियल कंस्टेंट मतलब कि जो प्रॉफिट है उसको देना होता है, जो मिनिमम प्रॉफिट कांस्टेंट है उसको देना होता है ना ऑनर को, इसीलिए। उसके अलावा डिस्क्रिशनरी प्रॉफिट क्या होता है? डिस्क्रिशनरी प्रॉफिट जो एक्चुअल प्रॉफिट है जिसे हम पाई से डिनोट करते हैं, इसमें से हम घटाते हैं पाई ज़ीरो जो हम देते हैं ऑनर को, और उसके अलावा टी हम देते हैं जो टैक्स को देते हैं, टैक्स जो गवर्नमेंट टैक्स कलेक्टर जो गवर्नमेंट है उसको जो टैक्स देते हैं, उसके अलावा जो बचता है शुद्ध बचता है, सभी व्यय करने को जो शुद्ध बचता है वो क्या है? डिस्क्रिशनरी प्रॉफिट है। अर्थात इसको जो निवेशक है, जो मैनेजर है, वही निवेशक है, उसी के निर्णय पे जो निवेश करने मतलब किया जाना है, तो जो इसी प्रॉफिट को वो निवेश कर सकता है, इसके पास पूरी स्वतंत्रता होती है कि वो इसको निवेश करे, ठीक है। तो ये वेरियस टाइप ऑफ कॉन्सेप्ट है प्रॉफिट के। अब आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे देखते हैं। अब देखिए, चूंकि हमें इसे डायग्राम पे दिखाना होगा तो उसके लिए हम जानते हैं कि हमें केवल दो चीज़ों को लेना होगा। क्योंकि हमने उपयोगिता फलन में लिया है, तो उपयोगिता फलन है इसमें हमने इसको माना है कि ये तीन चीज़ों पे निर्भर करता है, एस, एम और I D पे, ठीक है। लेकिन हम जानते हैं कि जो ग्राफ है उसमें हम केवल दो ही चीज़ें दिखा सकते हैं, केवल टू डी डायग्राम हम बना सकते हैं, या हमारी जो आंखों से टू डी डायग्राम ही दिख सकता है, तो थ्री डी डायग्राम हम नहीं बना सकते, इसीलिए हम केवल देखते हैं ना, जब कोई भी सिद्धांत देखते हैं तो हम केवल दो पक्षों को लेकर चलते हैं ग्राफ में। तो यहाँ पे भी हम दो पक्ष को लेकर चलेंगे, तो यहाँ पे लेट हम यम को जीरो मान लेते हैं, तो केवल दो चीज़ बचता है, utility is function of S and I D. और ये क्या है, डिस्क्रिशनरी इन्वेस्टमेंट है, आप जानते हैं इसका मतलब। तो जो प्रॉफिट है, जो पाई डी है, ये पूरा निवेश करने को मिलता है, तो पूरा चूंकि मैनेजर्स को अपनी उपयोगिता को मैक्सिमाइज करना है तो पूरा निवेश करेगा, इसीलिए जो pi D equal to I D होगा, ठीक है, तो pi D equal to I D होगा। तो इस स्थिति में क्या होगा, utility is function of क्या है? एस एंड यहाँ पे भी pi minus pi zero minus T I का मान भी होगा, जब यहाँ ऐसे होगा तो यूटिलिटी यहाँ पे हो जाएगा utility function of S and pi D ठीक है? हो जाएगा। अब देखिए हम इसको कैसे दिखाते हैं। अब देखिए हम इसको कैसे दिखाते हैं फिगर पे। फिगर पे दिखाने के लिए हम केवल दो चीज़ों को हमने लिया है। एक तो लिया है यस, एक तो लिया है यस एंड दूसरा लिया है पाई डी, ठीक है? जो पूरा इन्वेस्टमेंट है, जो यह प्रॉफिट जो इन्वेस्टमेंट में जाएगा मैनेजर्स के द्वारा, ठीक है? तो हम इसको एक कॉलन बनाते हैं दो तरीके से। यहाँ पे हम पाई डी को दिखाते हैं और यहाँ पे यक्स यस को दिखाते हैं, क्या है? स्टॉप एक्सपेंडिचर है। तो इसके बीच में हमें कर्व मिलता है जिसे हम यूटिलिटी कर्व मिलते बोलते हैं, मैनेजर्स यूटिलिटी कर्व, ठीक है? जो utility curve of one and utility two and utility three जो है, ये क्या मैनेजर्स ऑफ यूटिलिटी कर्व। और हम इसे ऐसे ही बोल सकते हैं कि आईसी कर्व या इंडिफरेंस कर्व ऑफ मैनेजर्स, ठीक है? जो यूटिलिटी कर्व है क्या बताता है? इंडिफरेंस कर्व तो यही बताता है ना, तो ये इंडिफरेंस कर्व है जो मैनेजर्स की यूटिलिटी को बताता है। ये क्या है? पाई डी और जो जो इसका प्रत्येक बिंदु है, जो यूटिलिटी कर्व का जो प्रत्येक बिंदु है पाई डी और एस के बीच का संबंध बताता है, ठीक है? जो एक निश्चित जो U one U two U three है एक निश्चित उपयोगिता को बताता है, और जो ये निश्चित उपयोगिता बताता है और इसका प्रत्येक बिंदु एस और पाई डी के संबंध को बताता है, ठीक है? आईसी ऑफ मैनेजर्स, ठीक है, आईसी ऑफ मैनेजर्स। अब हम चलते हैं, कुछ एजम्पन्स इसके हैं, जिस प्रकार से इंडिफरेंस कर्व के कुछ एजम्पशन थे वो भी इसमें भी है। सबसे पहला ये है कि जो हायर इंडिफरेंस कर्व है, यूटिलिटी जो ये तो यूटिलिटी प्रदर्शित कर रहा है, तो जो higher indifference curve of managers है, जो higher indifference curve of managers में सबसे जितना अधिक होगा जो मैनेजर्स है उसको उतने ही अधिक उपयोगिता मिलेगी। दूसरा, जो प्रत्येक इंडिफरेंस कर्व है वो क्या है, सब एक निश्चित उपयोगिता को व्यक्त करता है, ठीक। अब देखिए आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम अगला डायग्राम देख रहे हैं। अगला डायग्राम किस प्रकार से बनेगा इसको हम देखते हैं। यहाँ पे भी हम उसी चीज को दिखाएंगे, पाई डी को और यस को। हम देखते हैं एक्सपेंडिचर एक्स पे कितना स्पेंड किया जा रहा है पाई डी को, ठीक है। अब देखिए ये utility of managers one two and three, ठीक, U one U two and U three.
यहाँ पे यस है, यहाँ पे यस डैश है, ये ई है और ई वन, ठीक है। अब देखिए क्या है, पाई डी का प्रयोग हम स्टॉप एक्सपेंडिचर के रूप में देखेंगे। तो अगर कोई प्रॉफिट मैक्सिमाइज फर्म होगा, कोई प्रॉफिट मैक्सिमाइज फर्म होगा जिसका उद्देश्य लाभ कमाना होगा, तो यहाँ पे या ई बिंदु पे सबसे ज्यादा प्रॉफिट है। जब ई बिंदु पे सबसे ज्यादा प्रॉफिट है तो यहाँ पे एक्सपेंड जो पाई डी का जो इन्वेस्टमेंट है, जो पाई डी का खर्च है यस पे हम करेंगे तो कितना जो प्रॉफिट मैक्सिमाइज फर्म होगी वो यस तक करेगी, यस वो यस मात्रा में खर्च करेगी, ठीक है। लेकिन अगर प्रॉफिट मैक्सिमाइज फर्म नहीं होगी, चूंकि ये यूटिलिटी मैक्सिमाइज होगी, तो ये और खर्च करेगी ताकि इसकी जो मार्केट में वैल्यू बढ़े, मार्केट में इसकी प्रशंसा हो, जिससे जो और सारी कंपनियां हैं वो इसको बुलाएं कि इसके स्टाफ, स्टाफ खुश है, जब स्टाफ खुश है तो बढ़िया प्रोडक्शन होगा, उसके बाजार में मांग बढ़े। इसीलिए क्या करेगी, ओ एस मात्रा से बढ़ा करके ओ एस वन मात्रा तक या ओ एस डैश मात्रा तक क्या करेगी, एक्सपेंड करेगी, एक्सपेंडिचर करेगी। जो प्रॉफिट, डिस्क्रिशनरी प्रॉफिट है पाई डी, इसका, इसका प्रयोग किस पे करेगी, स्टॉप एक्सपेंडिचर पे, और कितनी मात्रा पे करेगी, जो प्रॉफिट मैक्सिमाइज फर्म होगी वो ओ एस मात्रा पे करेगी इसका प्रयोग, और जो यूटिलिटी मैक्सिमाइज फर्म है विलियमसन की वो ओ एस डैश तक करेगी, और यहाँ पे जो इक्विलिब्रियम होगा ई वन होगा, ठीक है। बस यही समझाना था, और यही है यूटिलिटी maximization, और यही है संतुलन, सल, यही है संतुलन, और यही अंतिम इसका जो फिगर है, है। तो आज के लिए बस इतना ही। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा, क्योंकि बहुत ही इजी ये मॉडल था। आज के लिए बस इतना ही। वंदे मातरम।